हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो अथांटिक इंडियन कुकन ब्लोक्स यूटूब चैनल आज हम आप लोगों के साथ शेर कर रहे हैं हेल्थी प्रोटेन रिच दोसा रेसिपी जो परफेक्ट होता है ब्रेक्पास्ट के लिए इसके साथ हम बनाएंगे आलो करी और रो कोकु है यहें इंग्रिडियंट्स जो हमें चाहिए दोसा बैटर बनाने के लिए बड़ा सा बावल ले लिया है हमने मिजरमेंट कप लिया है त्री कप्स ओफ प्लेन राइस लेंगे हम हाफ कप उड़त दाल लेंगे सेम मिजरमेंट कप से और वन बाइफ पौथ कप हम लेंगे तूअर दाल वन बाइफ पौथ कप चना दाल चना दाल आड़ करिएगा दोसे का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा ट्राइज जरूर करिएगा फ्रेंड से एक बार इस तरह से दोसा बनाकर अब हम सभी दालों को और राइस को तू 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 त्री टाइम्स वाटर में अच्छे से वाश करेंगे वाश करने के बाद फुल वाटर आड़ करिए 5-6 अवर्स हमें सोक करना है धक कर रख दीजिए 6 अवर्स के बाद हम इसे फाइन पेस्ट बनाएंगे मिक्सी जार में डाल कर यहां पर हमने ले लिया है पूहा हाफ कप पूहा लिया है हमने इसे 15 मिनट्स के लिए हम वाटर में सोक करेंगे वाटर आड़ करिए और धक कर रख दीजिए 15 मिनट्स के लिए सिक्स अवर्स के बाद हमारे दाल और चावल अच्छे से सोक हो गए है वाटर मैंने स्ट्रेंड कर लिया है अब इसे मिक्सी जार में डाल कर फाइन पेस्ट बनाएंगे थोड़ा सा वाटर आड़ करिए पूहा जो हमने 15 मिनट्स के लिए सोक किया था वो भी हम अड़ कर देंगे देखिए इस तरह से मैंने फाइन पेस्ट बना लिया है दोसा बैटर का इसी तरह से हम सभी दाल को थोड़े थोड़ा डाल कर फाइन पेस्ट बनाएंगे देखिए फ्रेंड्स हमारा दोसा बैटर हमने फाइन पेस्ट बना लिया है थोड़ा सा नमक आड़ करिए मैंने यहां पर टू टी स्पून आड़ किया है आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग भी आड़ कर सकते हो मिक्स करिए अब हम इसे ढखकर रख दिंगे ओवर नाइट अब हम बनाएंगे आलू करी दोसा करी यह हैं इंग्रिडियंट्स जो हमें चाहिए मसाला आलू करी बनाने के लिए यहां पर हमने ले लिया है त्री मीडियम साइज ओनियन्स फाइब पोटाटोस जिसे हमने बॉइल करकर स्किन पिल ओफ कर लिया है एक बड़ा सा पैन लीजिए फोर टेबल स्पून कुकिंग ओल अड़ करिए नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे चॉप्ट ओनियन्स ओनियन्स डालकर हमें फाइब मिनेट्स के लिए फ्राइ करना है फाइब मिनेट्स फ्राइ करने के बाद हल्का सा ब्राउन होने के बाद ओनियन्स हम आड़ करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून फ्रेश जिंजर और गार्लिक पेस्ट हुनियेगा तो मिनेट्स के लिए नेक्स्ट हम आड़ करेंगे बॉइल पोटाटोस जो हमने बॉइल कर लिया था मैंने यहां पर हाज से ही मैश किया है मैश करकर इस तरह से एड़ कर दिया है नेक्स्ट एड़ करिए वन टी स्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून कली मिर्च पाउडर वन टी मिक्स करिए तू मिनिट्स के लिए हमें लो फ्लेम पर कुक करना है लास्ट में आड़ कर दीजिए थोड़े से बारिक कटे हुए धन्या पत्ते हरी मिर्च दो बारिक कटे हुए आट से दस करी पत्ता लीव्स मिक्स करकर स्टाव का फ्लेम बन कर दीजिए हमारा मसाला आलू करी दोसा आलू करी रेडी है है न बहुत ही तेस्टी और क्विक रेसिपी लग रहा है न बहुत ही तेस्टी नेक्स्ट हम बनाएंगे रौ कोकोनट चटनी रेसिपी यह हैं इंग्रीडियन्स जो हमें चाहिए चटनी बनाने के लिए हमने यहां पर लिया है रौ कोकोनट इसे चोटे चोटे पीसेस में कट कर लिया है चार हरी मिर्च लिया है नमक लिया है 1 ती स्टून बुना हुआ जीरा पाउडर 1 ती स्टून अद्रकलसन पेस्ट वन ती स्टून और थोड़ी सी इमली जिसे हमने पानी में सोख कर लिया था हाफ अनस्वर के लिए मिर्ची और इमली का टेस्ट अपने टेस्ट के एकॉरिंग डालिए गाफ्रेंच और नमक भी आप अपने टेस्ट के एकॉरिंग डालिएगा सभी इंग्रीडिंट्स को हम जार में डालकर फााइन पेस्ट बना लेंगे ठोड़ा सा वाटर अड्ड करियेगा देखिए हमारे raw coconut chutney ready है सर्फ करने के लिए healthy, tasty और quick chutney recipe आप लोग भी बनाईए, try करिए उमीद करती हों कि आपको पसंद आएगा overnight होने के बाद हमारा दोसा बैटर इस तरह से लगता है अब ये ready है दोसा बनाने के लिए अच्छे से mix कर लीजिए स्टाव पर मैंने दोसा पैन रखा है थोड़ा सा few drops oil अड़ किया है इस तरह से दोसा डाल कर spread कर दीजिए स्टाव मैंने high flame पर रखा है 30 seconds to 1 minute के बाद वन साइट हमारा दोसा cook हो गया है इसे flip करकर turn कर लीजिए बहुत ही beautiful color लग रहा है तू साइट्स भी cook होने के बाद हमारा दोसा रेड़ी है सर्फ करने के लिए गर्मा गरम सर्फ करिए रोग coconut चट्णी और आलू करी के साथ है ना बहुत ही tasty और healthy breakfast recipe फ्रेंड्स मेरे रेसिपी अगर आप लोग को पसंद आते हो तो लाइक शेर जरूर करिएगा मेरे रेसिपी को लाइक जरूर दीजिए लाइक देना आप भूल जाते हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल के साथ अगर आप बेल को क्लिक करोगे तो मेरे वीडियोस की नेटिफिकेशन आप तक बहुत चल पहुंचेगी पहले पहुंचेगी अब मुझे जासत दीजिए बनाईए खाईए हेल्थी ब्रेकफास्ट रेसिपी एंजॉई करिए अल्हाफिस टेक केर गुट बाई